देखिए स्टूडेंट, जो नेक्स्ट प्रॉब्लम पूछा गया था केमिस्ट्री में, a compound with a molecular formula C six H fourteen has two tertiary carbon, तो इसका आईयूपीएसी नेम क्या है? तो सबसे पहले मुझे यहां पर जो ऑप्शंस गिवन हैं इनके स्ट्रक्चर्स बना लेने चाहिए, लाइक नॉर्मल हेक्सेन। तो डेफिनेटली जो नॉर्मल हेक्सेन है वो ये है, और नॉर्मल हेक्सेन का अगर मैं स्ट्रक्चर देखूंगा तो इसमें तो कोई भी टर्शरी कार्बन नहीं है, प्राइमरी और सेकेंडरी कार्बन ही है। Option number second, it is two methyl pentane, और जो टू मिथाइल पेंटेन है उसका स्ट्रक्चर ये है, ये देखिए it is two methyl pentane. और ये जो टू मिथाइल पेंटेन है हम इसके अंदर देख रहे हैं कि दिस इज टर्शरी कार्बन। आपको लेकिन ऊपर पूछा गया है कि टू टर्शरी कार्बन, मतलब ये भी सही आंसर नहीं है। आइए थर्ड ऑप्शन को देखते हैं, it is two three dimethyl butane, और जो टू थ्री डाईमिथाइल ब्यूटेन है इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं, वो ये है, टू और थ्री के ऊपर डाई मिथाइल मतलब टू मिथाइल, ये देखिए, तो it has two tertiary carbon, यहां पे दो टर्शरी कार्बन है और दैट्स वाई यही करेक्ट आंसर है। जो फोर्थ ऑप्शन है डी, इसके अंदर आपको यहां पर two two dimethyl butane given है, ऑब्वियसली यहां पे फोर होना चाहिए, है ना, ये फोर, तो टू टू डाईमिथाइल ब्यूटेन, तो इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखिए टू टू डाईमिथाइल ब्यूटेन, और जो टू टू डाईमिथाइल ब्यूटेन है इसके अंदर तो ये क्वाटरनरी कार्बन है, ये सेकेंडरी कार्बन है, ये प्राइमरी कार्बन है, ये प्राइमरी कार्बन है, सारे ये वाले तो, तो इसमें तो कोई भी टर्शरी कार्बन ही नहीं है, और that's why which is the correct answer, three is the correct answer.